नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करेंगे misthaan FOODS की। जैसा कि आप देख रहे हैं आज यहाँ पे आपको लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है। ऑलरेडी हमने दो दिन पहले वीडियो बनाया था और इस वीडियो के अंदर हमने आपको आगाह किया था कि यूसी कब तक मल्टीबैगर स्टोरी, आप चाहें तो देख सकते हैं, लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। तो misthaan FOODS में लगातार अपर सर्किट लग रहे थे और इसके रिगार्डिंग हमने बात भी की थी। तो आज एक बार फिर अगर हम बात करें लोअर सर्किट लगने के बाद कि अब स्टॉक में क्या रहने वाला है, हमें क्या करना चाहिए, तो ऑलरेडी वही बात है जो मैंने लास्ट में बोली थी और आज एक बार फिर बोलना चाहूँगा कि यस, स्टॉक बहुत कुछ अच्छा कर रही है कंपनी। क्यू टू की अर्निंग शानदार है, of course no doubt. Q three की अर्निंग बहुत ही अच्छी आई है। कंपनी ने एमओयू साइन किया एथेनॉल के बिजनेस में, बहुत अच्छी खबर है। कंपनी अपना बिजनेस एक्सपेंड कर रही है, यहाँ पे नमक के बिजनेस में आ गई है। पहले ऑलरेडी बासमती राइस था, अभी नमक के बिजनेस में भी आ गई है। और भी यहाँ पे कंपनी जो बाकी सेगमेंट भी एफ एम सी जी के उसमें भी यहाँ पे एंटर कर रही है। जो कंपनी की सेल्स है वो कंटिन्यू बढ़ रही है, प्रॉफिट भी अच्छा है, पर प्रमोटर होल्डिंग भी अच्छी है, कोई प्लेज शेयर भी नहीं है प्रमोटर का। और प्रमोटर होल्डिंग वैसे 49 है, लेकिन इनडायरेक्टली अगर आप देखोगे तो लगता है कि कहीं ज़्यादा है 49% से। तो सब कुछ पॉजिटिव है कंपनी के पक्ष में, कंटिन्यू कंपनी अच्छे रिजल्ट दे रही है और अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट जब बना रही है। तो ज़रूर यहाँ पे कंपनी बहुत कुछ अच्छा कर रही है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है, मैं ऑलरेडी आपको पहले भी बोला था कि यहाँ पे आपको कंटिन्यू अपर सर्किट देखने को मिले, क्योंकि बहुत सारी कंपनियाँ जो काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे रही है, इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ भी आपको अपर सर्किट देखने को मिले। तो अपर सर्किट जब किसी कंपनी में लगता है तो दोस्तों उसके बाद हमें प्रॉफिट अच्छा खासा दिखाई देता है, लेकिन जैसे लोअर सर्किट यहाँ पे शुरू होता है उसके बाद हमें समझ नहीं आता कि हमें क्या करना चाहिए। इसलिए मैं बोलता हूँ कि जब भी अपर सर्किट लगे आप अपना जो थोड़ा थोड़ा अमाउंट है वो यहाँ पे निकालते रहिए, अपना प्रॉफिट बुक करते रहिए, अपना कैपिटल उसको सेव करते रहिए, क्योंकि जब लोअर सर्किट शुरू हो जाता है तो उसके बाद आपको प्रॉफिट तो रहता है, लेकिन वो यहाँ पे आप सेव नहीं कर पाते हो, आप अपनी स्टॉक होल्डिंग है जो बेच नहीं पाते हो और उसके बाद आप चाहते हो कि अब कैसे भी ये सारा का सारा जो स्टॉक है ये निकल जाए। तो सिंपल लॉजिक जिसकी मैं बात बार बार यहाँ पे बात करता हूँ, जैसे ही अपर सर्किट लगते रहें अपना कैपिटल सेव करने की सोचें, जो रुपया लगाए वो बचाएँ और उसके बाद जो प्रॉफिट बचा है उसके साथ आप कोई भी गेम खेल सकते हैं, चाहे वो लोअर सर्किट में आप और ख़रीदें या ना खरीदें। इसके अलावा यदि आप चाहते हैं कि फ्रेश एंट्री लेनी है तो बहुत ही कम क्वांटिटी के साथ यहाँ पे घुसें। बिल्कुल यदि आपने मन बना लिया है कि नहीं खरीदना ही है तो उसके बाद बहुत ही कम मात्रा में आप शेयर खरीदें और कंटिन्यू उसको एवरेज करते रहें। ये भी एक दूसरा ऑप्शन है। इसके अलावा स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस भी आप मेंटेन कर सकते हैं time to time, stop loss को आप चेंज करते रह, कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे शेयर के अंदर आप एक साथ लमसम अमाउंट बिल्कुल ना डालें। तो लास्टली मैं यही कहूँगा कि लोअर सर्किट अपर सर्किट वाले स्टॉक है उनमें आप सोच समझ कर ही पोजीशन ले, एग्जिट करें। और यहाँ पे कंटिन्यू इस स्टॉक की अगर हम बात करें, इसको हम कंटिन्यू ट्रैक कर रहे हैं और इसके जो सारे वीडियो हैं वो आपको नीचे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप चेक कर सकते हैं। शेयर मार्केट के टर्म्स हैं उनकी भी एक प्लेलिस्ट है, वो भी आप चेक कर सकते हैं, सारी चीज़ें आप समझ जाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चीज़ें होती है अपर सर्किट और लोअर सर्किट के शेयर में। तो आप अभी भी इस शेयर की अगर होल्डिंग बनाए हुए हो तो आपके बारे, आपको इसके बारे में ज़रूर सोचना चाहिए और अपने financial advisor से आप कोई भी एक्शन लेने से पहले एक बार ज़रूर सलाह लें। Thank you, keep supporting.